आज के वीडियो में संघ Platyhelminthes के अंतर्गत Platyhelminthes शब्द का अर्थ, इसकी खोज किसने की और इसके कौन-कौन से प्रमुख लक्षण हैं, इसके कौन-कौन से प्रमुख जंतु हैं, उनकी संरचना, पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले संघ Platyhelminthes शब्द का अर्थ समझ लेते हैं। तो Platyhelminthes में प्लेटी मतलब फ्लैट, प्लेटी का मतलब क्या हुआ? फ्लैट यानी चपटे, और हेलमिन्थीस या हेलमिंथ का मतलब क्या हुआ? वार्म यानी कृमि। इस प्रकार से Platyhelminthes शब्द का अर्थ हुआ चपटे कृमि। कुल मिलाकर कहने का मतलब ये हुआ कि इस संघ में चपटे कृमि या फीतेनुमा जंतु पाए जाते हैं जो मुख्यतः परजीवी होते हैं। इस संघ की स्थापना गेगनबार ने की थी। चलिए अब इस संघ के कुछ प्रमुख लक्षणों को समझ लेते हैं। तो पहला लक्षण है, इस संघ के जंतुओं का शरीर फीते की तरह चपटा होता है। जैसा कि मैंने अभी शाब्दिक अर्थ में आप लोगों को बताया था कि इसमें फ्लैट वार्म पाए जाते हैं, अर्थात चपटे कृमि पाए जाते हैं। तो चपटे मतलब फीते जैसे। फिर अगला पॉइंट है, इस संघ के जंतुओं का शरीर त्रिस्तरीय व आगुहीय होता है। त्रिस्तरीय व आगुही यानी Platyhelminthes जो जंतु होते हैं, इन जंतुओं की जो बॉडी होती है वो बॉडी ट्रिप्लोब्लास्टिक होती है, ट्रिप्लोब्लास्टिक और एसिलोमेट होती है, एसिलोमेट। तो ऐसे जंतु जिनका शरीर तीन स्तरों का बना होता है उसे ही त्रिस्तरीय कहा जाता है, यानी तीन जननिक स्तरों से मिलकर जो बनते हैं। तीन जननिक स्तर कौन से? एक्टोडर्म, मीसोडर्म, एंडोडर्म। इनसे मिलकर जो जंतु बनते हैं उन्हें ही ट्रिप्लोब्लास्टिक अथवा त्रिस्तरीय कहा जाता है। और आपको बता दें कि ऐसा भी कह सकते हैं कि इनका शरीर तीन स्तरों का, एक्टोडर्म, मीसोडर्म और एंडोडर्म का बना होता है। और आगुही का मतलब क्या हुआ? तो इन जंतुओं में गुहा नहीं पाई जाती है, यानी ये जंतु गुहा रहित होते हैं और एसिलोमेट होते हैं, मतलब देह गुहा अनुपस्थित होती है, प्रेजेंट नहीं होती है। फिर अगला पॉइंट है, इनका शरीर द्विपार्श्व सममित होता है, यानी बाइलेटरल सिमेट्रिकल होता है। द्विपार्श्व सममित मतलब बाइलेटरल सिमेट्रिकल होता है। द्विपार्श्व सममित का मतलब है शरीर के दाएं व बाएं भाग की संरचना समान होती है, बराबर होती है, उसे ही द्विपार्श्व सममित कहा जाता है। फिर अगला पॉइंट है, इस संघ के अधिकांश जीव परजीवी होते हैं, माने इस संघ के जो ज्यादातर जंतु हैं वो पैरासिटिक या परजीवी होते हैं। इनमें पोषक के शरीर से चिपकने के लिए मुख के चारों तरफ चूसक अथवा सकर्स और कंटक अथवा स्पेक्यूल्स पाए जाते हैं। मतलब परजीवी अवस्था में चूसक और हुक दोनों प्रेजेंट होते हैं। और आपको बताया ही है कि इनमें चूसक और कांटे होते हैं, इनकी सहायता से ये पोषक के शरीर से चिपके रहते हैं। जो चूसक और कंटक हैं, इन्हीं की सहायता से पोषक के शरीर से चिपके रहते हैं। चूसक व कांटों को आसंजक अंग कहा जाता है। इनको कौन से अंग कहते हैं? आसंजक अंग कहते हैं, अथवा अंग्रेजी में कहें तो एडेसिव आर्गन कहते हैं, एडेसिव आर्गन। फिर अगला पॉइंट है, इस संघ के जंतुओं में उत्सर्जन के लिए विशेष प्रकार की ज्वाला कोशिकाएं अथवा फ्लेम सेल्स पाई जाती हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये लक्षण है। उत्सर्जन के लिए कौन सी कोशिकाएं पाई जाती हैं Platyhelminthes में पूछा जाता है, तो ज्वाला कोशिकाएं अथवा फ्लेम सेल्स अथवा शिखा कोशिकाएं पाई जाती हैं। Platyhelminthes संघ के जो जंतु होते हैं, इस संघ के जंतुओं में सीलिया का एक गुच्छा होता है जो दीपक के लौ की तरह से हिलता रहता है। जैसे दीपक का लौ होता है वो हिलता रहता है, बिल्कुल वैसे ही हिलता रहता है और उत्सर्जी पदार्थों को हटाता रहता है। उसी लौ को ज्वाला कोशिकाएं अथवा फ्लेम सेल्स अथवा शिखा कोशिकाएं कहा जाता है।
अगला लक्षण बताने से पहले चलिए इन ज्वाला कोशिकाओं के बारे में चित्र सहित संपूर्ण जानकारी देख लेते हैं, क्योंकि इस पर भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो पहले इसकी पूरी जानकारी देखते हैं, फिर अगला पॉइंट लेंगे।
तो संघ Platyhelminthes जंतुओं में उत्सर्जन के लिए विशेष प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं, जिन्हें ज्वाला कोशिकाएं अथवा फ्लेम सेल्स अथवा शिखा कोशिकाएं कहते हैं। मतलब संघ Platyhelminthes के जंतुओं में उत्सर्जन के लिए, एक्सक्रीशन के लिए विशेष तरीके की कोशिकाएं होती हैं, उन्हीं कोशिकाओं को ज्वाला कोशिकाएं कहा जाता है। अब यहीं से एक प्रश्न बनता है कि उत्सर्जन के लिए ज्वाला कोशिकाएं किस संघ में पाई जाती हैं, इस तरह से प्रश्न पूछा जाता है। तो बताएंगे संघ Platyhelminthes में ज्वाला कोशिकाएं पाई जाती हैं। और ऐसे भी पूछा जाता है कि ज्वाला कोशिकाएं किस संघ में पाई जाती हैं, तो संघ Platyhelminthes में, अथवा संघ Platyhelminthes में उत्सर्जन किस कोशिकाओं से होता है या किन कोशिकाओं से होता है, तो बताएंगे ज्वाला कोशिकाओं के द्वारा उत्सर्जन होता है। किसमें, तो संघ Platyhelminthes में। अब ज्वाला कोशिकाओं को फ्लेम सेल्स अथवा शिखा कोशिकाएं भी कहते हैं। मैंने अभी आपको बताया था कि जो ज्वाला कोशिकाएं हैं इन्हें अंग्रेजी में फ्लेम सेल्स और दूसरे नाम शिखा कोशिकाएं भी कहा जाता है। तो सभी चपटे कृमि, जो Platyhelminthes है इसमें सभी चपटे कृमि पाए जाते हैं, फ्लैट वॉर्म पाए जाते हैं। तो सभी चपटे कृमियों में उत्सर्जन व जल संतुलन के लिए विशेष प्रकार की ज्वाला कोशिकाएं पाई जाती हैं और इनकी गुहा में कसाभों अथवा सीलिया का एक गुच्छा होता है। जो इनकी गुहा होती है, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है, तो इनकी गुहा में कसाब कहो चाहे सीलिया कहो, इसका एक गुच्छा होता है जो दीपक के लौ के समान हिलता रहता है। जैसे दीपक जलाया जाता है तो उसका लौ हिलता रहता है, बिल्कुल उसी तरह से दीपक के लौ की तरह से हिलता रहता है और उत्सर्जी पदार्थों को बाहर निकालता रहता है। चूंकि हिलता रहता है, जिसके, जिसके कारण क्या होता है कि जो उत्सर्जी पदार्थ होते हैं वो बाहर निकलते रहते हैं। अब चूंकि ये दीपक की लौ की तरह से हिल रहा है, इसीलिए इसे ज्वाला कोशिकाएं अथवा फ्लेम सेल्स अथवा शिखा कोशिकाएं कहा जाता है। अब ज्वाला कोशिकाएं एक या अधिक उत्सर्जी छिद्रों के द्वारा बाहर खुलती हैं। जो ज्वाला कोशिकाएं हैं ये चाहे एक छिद्र के द्वारा या फिर एक से अधिक छिद्रों के द्वारा बाहर खुलती हैं। और ज्वाला कोशिकाएं मेसेनकाइमा में चारों तरफ फैली रहती हैं। जिसकी मेसेनकाइमा है उसमें चारों तरफ फैली रहती हैं और ये उपापचयी पदार्थों को अलग करती हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया उत्सर्जी पदार्थों को अलग करती हैं।
चलिए अब अगले लक्षण पर आते हैं।
फिर अगला पॉइंट है, इन जंतुओं में कंकाल तंत्र, श्वसन तंत्र और परिसंचरण तंत्र विकसित नहीं होता है। मतलब Platyhelminthes में skeleton system, respiratory organs, circulatory organs absent होते हैं, प्रेजेंट नहीं होते हैं। फिर अगला पॉइंट है, ये जंतु उभयलिंगी या द्विलिंगी होते हैं, अर्थात ये हर्माफ्रोडाइट होते हैं। कैसे हर्माफ्रोडाइट? उभयलिंगी अथवा द्विलिंगी का मतलब है कि एक ही जंतु शरीर में नर और मादा दोनों अंगों का पाया जाना, यानी जब नर व मादा जनन अंग एक ही जंतु में पाए जाते हैं तो उसे ही द्विलिंगी कहा जाता है। फिर अगला पॉइंट है, इन जंतुओं में संवेदी अंग विकसित होते हैं, जो सेंसरी ऑर्गन्स होते हैं वो डेवलप्ड होते हैं। फिर अगला पॉइंट है, इन जंतुओं में केवल मुख होता है, मलद्वार अथवा एनस का अभाव होता है, यानी एनस एब्सेंट होती है, मुख प्रेजेंट होता है। फिर अगला पॉइंट है, इन जंतुओं में tissue organ grade of organisation पाया जाता है, अर्थात ये जंतु ऊतक अंग कोटिका संगठन प्रदर्शित करते हैं। ऊतक अंग कोटिका इसमें, अ, शरीर जो होता है इनका बना होता है। फिर अगला पॉइंट है, सिस्टोडा वर्ग को छोड़कर बाकी सबका शरीर खंड विहीन होता है, यानी सिस्टोडा जो जंतु होते हैं इनमें खंड पाए जाते हैं। जो सिस्टोडा वर्ग है इस वर्ग में जितने भी जंतु हैं उनमें खंड पाए जाते हैं, उनका शरीर खंड युक्त होता है। लेकिन इस वर्ग को छोड़कर शेष सभी वर्गों के जो जीव होते हैं उनमें खंड नहीं पाए जाते हैं, उनका शरीर खंड विहीन होता है। चलिए अब इस संघ के कुछ प्रमुख जंतुओं के नाम और उनकी पूरी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो पहला जंतु है फीता कृमि अथवा टेप वार्म अथवा टीनिया सोलियम।
दूसरा है लीवर फ्लूक अथवा फैसियोला अथवा यकृत कृमि, अगला प्लेनेरिया, अगला सिस्टोसोमा अथवा इसे ब्लड फ्लूक भी कहा जाता है, और इकाइनोकोकस आदि जंतु हैं। तो इन सभी जंतुओं की संरचना और इनके बारे में सब कुछ पूरा जानने से पहले Platyhelminthes का वर्गीकरण बता देते हैं, अर्थात क्लासिफिकेशन ऑफ Platyhelminthes के बारे में समझ लेते हैं। तो संघ Platyhelminthes को मुख्य रूप से तीन वर्गों में बांटा गया है। तीन, पहला टर्बेलेरिया, दूसरा ट्रेमेटोडा और तीसरा सिस्टोडा। तो इनमें से जो टर्बेलेरिया व ट्रेमेटोडा है, इनके जंतुओं का शरीर खंडों में नहीं बटा होता है, यानी इनमें जो जंतु पाए जाते हैं उन जंतुओं का शरीर खंड युक्त नहीं होता है, मतलब इन जंतुओं के शरीर में खंड नहीं पाए जाते हैं। जैसे टर्बेलेरिया में अगर देखा जाए तो प्लेनेरिया जंतु आता है, ट्रेमेटोडा में देखा जाए तो फैसियोला आता है, इनमें खंड नहीं पाए जाते हैं। जबकि जो सिस्टोडा है, सिस्टोडा के जंतुओं के शरीर में खंड पाए जाते हैं, जैसे जो टीनिया सोलियम है इसमें खंड पाए जाते हैं। किंतु यदि आहार नाल की बात करें, एलिमेंट्री कैनाल की बात करें, तो टर्बेलेरिया और ट्रेमेटोडा में आहार नाल उपस्थित होती है, यानी इन दोनों में आहार नाल पाई जाती है, लेकिन सिस्टोडा में आहार नाल नहीं पाई जाती है। चलिए अब इस संघ के कुछ प्रमुख जंतुओं की संरचना और उनके बारे में पूरी जानकारी जल्दी से प्राप्त कर लेते हैं। पहला जंतु है लीवर फ्लूक। जो लीवर फ्लूक है इसे फैसियोला भी कहा जाता है। लीवर फ्लूक को फैसियोला भी कहते हैं। आपको बता दें, यह परजीवी जो होता है ये सुअर, बकरी, घोड़ा, कुत्ता, गाय, भेड़, खरगोश, हाथी, बंदर तथा मनुष्य के यकृत व पित्त वाहिनियों में पाया जाता है।
यहीं पर आपको बता दें, जो यकृत कृमि है अथवा जो लीवर फ्लूक है, इसके जीवन चक्र में विभिन्न लार्वा अवस्थाएं होती हैं। जो मेरिसीडियम, पहली लार्वा अवस्था क्या है? मेरिसीडियम। दूसरी लार्वा अवस्था स्पोरोसिस्ट, तीसरी लार्वा अवस्था रेडिया, चौथी सर्केरिया, पांचवी मेटासर्केरिया। ये जो यकृत कृमि है, जो लीवर फ्लूक है, इसमें पांच लार्वा अवस्थाएं मैंने बताई हैं, मेरेसीडियम, स्पोरोसिस्ट, रेडिया, सर्केरिया और मेटासर्केरिया। इनमें से जो दो अवस्थाएं हैं ये स्वतंत्र तैरने वाली अवस्थाएं हैं। कौन कौन सी? मेरेसीडियम और सर्केरिया, ये स्वतंत्र रूप से तैरने वाली अवस्थाएं होती हैं। कौन कौन सी? मेरेसीडियम और सर्केरिया। और मेरेसीडियम अवस्था सीलिया युक्त होती है, इसमें सीलिया पाए जाते हैं तैरने के लिए।
ये जितने जानवर मैंने बताए हैं, एनिमल बताए हैं, इन जानवरों में, इन एनिमल्स में और मनुष्य में भी यकृत व पित्त वाहिनियों में उपस्थित होता है या पाया जाता है। मतलब यह परजीवी कृमि है। पहली बात तो परजीवी कृमि है। कहाँ कहाँ पाया जाता है? भेड़, बकरी, सुअर, गाय और कभी-कभी मनुष्य के यकृत की पित्त जो वाहिनियां होती हैं उसमें पाया जाता है। और किसी पोषक में इनकी अगर संख्या की बात की जाए तो किसी पोषक में इनकी संख्या 200 तक हो सकती है। यानी ये जिन जिन जैसे भेड़ है, बकरी है, तो इनमें इनकी संख्या लगभग में 200 तक हो सकती है। और इनका शरीर चपटा होता है, अंडाकार होता है, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है, चपटा अंडाकार, वह जैसे पत्ती बनी होती है, पत्ती के समान होता है, पत्ती जैसे होता है। और इसके मुख द्वार के चारों ओर एक चूसक होता है। जो इसका मुख द्वार है उस मुख द्वार के चारों तरफ एक चूसक होता है। कहने का मतलब यह है कि इनका शरीर चपटा, अंडाकार, पत्ती के समान कोमल और अगर देखा जाए तो 1.8 सेंटीमीटर से 3 सेंटीमीटर तक लंबा होता है लगभग में। अगला सिरा है थोड़ा सा नुकीला होता है और उसी पर मुख होता है, मुख के चारों तरफ चूसक होता है। और इसी में आपको बता दें कि जो चूसक है इससे थोड़ा पीछे शरीर के अधर तल पर एक बड़ा चूसक है या अधर चूसक होता है, चाहे बड़ा चूसक कहो चाहे अधर चूसक कहो, क्योंकि अधर तल पर है इसलिए अधर चूसक भी कहा जाता है। और इसी चूसक से ये पोषक से चिपकता है, जो अधर चूसक होता है इसी चूसक के द्वारा ये पोषक से चिपक जाता है और इसके कारण लीवर रॉट, रक्तचाप, रक्तपलता, अतिसार नामक भयंकर रोग हो जाते हैं, यानी इतने सारे रोग फैलाता है। चलिए अब लीवर फ्लूक अथवा यकृत कृमि अथवा फैसियोला की लाइफ साइकिल को समझ लेते हैं।
देखिए सबसे पहले यहाँ से शुरू करते हैं। ये एक कोई जलीय पौधा है, यहाँ पर बहुत सारा जल भरा हुआ है, जल में पौधा लगा हुआ है। इन जलीय पौधों में फैसियोला का सिस्ट पाया जाता है। जो जलीय पौधा है इसमें फैसियोला का, फैसियोला का सिस्ट पाया जाता है। ये जो जलीय पौधा है, इन जलीय पौधों में क्या होता है, वाटर प्लांट्स में क्या प्रेजेंट होता है, फैसियोला का सिस्ट प्रेजेंट होता है। और ये जो सिस्ट होता है, यहाँ पर देखिए इसको दिखाया गया है सूक्ष्मदर्शी, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की सहायता से या माइक्रोस्कोप की सहायता से इस सिस्ट को देखा गया है। तो ये मेटासर्केरिया स्टेज होती है, मेटासर्केरिया स्टेज होती है। ये इन्फेक्टिव स्टेज है। इन्फेक्टिव स्टेज कौन सी होती है फैसियोला हेपेटिका में? तो इन्फेक्टिव स्टेज मेटासर्केरिया होती है। इन्फेक्टिव स्टेज कौन सी है? तो मेटासर्केरिया होती है, याद रखेंगे। और आपको बता दें ये सिस्ट जो सूक्ष्मदर्शी में देखा गया है, देखने से ऐसा दिख रहा है। अब यह हमारे शरीर में प्रवेश करता है तो किसी न किसी माध्यम से ये हमारे बॉडी में इंटर करता है और हमारी पूरी आहार नाल से होते हुए यहाँ आमाशय में आएगा और आमाशय से होते हुए यकृत में पहुंचेगा। यकृत यानी लीवर में पहुंचेगा, लीवर में अटैक करेगा ये, यानी जो फैसियोला है ये हमारे लीवर को संक्रमित करता है, लीवर को इन्फेक्टेड करता है, इन्फेक्शन फैलाता है लीवर में, इसीलिए इसको लीवर फ्लूक कहा जाता है। इसीलिए इसको क्या कहते हैं, लीवर फ्लूक भी कहते हैं। अगर पूछा जाए इसे लीवर फ्लूक क्यों कहते हैं, क्योंकि ये हमारे लीवर को इफेक्टेड करता है या लीवर को संक्रमित करता है, इसलिए इसे क्या कहा जाता है, लीवर फ्लूक कहा जाता है। अब यहीं पर जब ये लीवर में पहुंच गया है तो यहीं पर ये बड़ा होगा, यानी कि लार्ज होगा, अपना पूरा शरीर बनाएगा। मतलब जब यह मुंह में घुसा तो इंसेस्टेड मेटासेरकेरिया फॉर्म में था, इंसेस्टेड यानी इंसिस्ट था उसके ऊपर, इस मेटासेरकेरिया फॉर्म में था और अंदर गया तो ये क्या होगा, बड़ा होने लगेगा, मेच्योर होने लगेगा और एडल्ट फैसियोला बन जाएगा। इस तरह से एक एडल्ट फैसियोला का निर्माण यहीं पर यकृत में हो जाएगा। अब एडल्ट मेच्योर जो फैसियोला हेपेटिका बन गया है ये हमारे लीवर में रहता है। जो एडल्ट फैसियोला है ये हमारे लीवर में रहता है और यहीं पर इसकी सेक्सुअल लाइफ साइकिल चलती है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। अगर पूछा जाए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहाँ होता है तो मनुष्य के लीवर में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। अब यहीं पर अगर ये कैटल्स होते, चाहे वो सीप हो चाहे वो काऊ हो, तो इन कैटल्स में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता। अब चूंकि हम पहले मनुष्य का बता रहे हैं इसलिए इसका देख लेते हैं, अभी कैटल्स का भी आपको समझाएंगे। तो लीवर में ये फैसियोला हेपेटिका जो है इसमें सेक्सुअल इसकी लाइफ साइकिल चलती है। अब देखिए अगर मनुष्य मल निकालेगा या फीसेस निकालेगा, मान लीजिए ये मनुष्य का मल है या फीसेस है, तो इस फीसेस में जो मेटासेरकेरिया है इसकी कौन सी स्टेज आएगी, तो मिरासीडियम स्टेज आएगी। अब ये जो इसका मल है ये किसी न किसी माध्यम से जल अथवा वाटर के संपर्क में आता है। इसी मल में भ्रूण रहित अंडे बनते हैं, यानी बहुत सारे अंडे होते हैं, इसमें अनएम्ब्रियोनेटेड एग होते हैं। अनएम्ब्रियोनेटेड एग का मतलब है कि भ्रूण रहित अंडे होते हैं। भ्रूण रहित अंडे इसमें पाए जाते हैं, इसके मल में मनुष्य के या कह लीजिए फीसेस में भ्रूण रहित अंडे होते हैं। इसमें भ्रूण बनने लगता है, यानी भ्रूण बन जाता है या भ्रूणी अंडा हो जाता है, या कह लीजिए कि एम्ब्रियोनेटेड एग बन जाता है यहाँ पर अब, और वाटर में एक फिल्म के रूप में तैरने लगता है। और इसके बाद में इसमें सीलिया वगैरह देखिए बन जाते हैं, ये सीलिया बहुत सारे हैं तैरने के लिए बन जाते हैं, और इसे ही मिरासीडियम स्टेज कहा जाता है। ये कौन सा लार्वा है, तो मिरासीडियम लार्वा है या स्टेज है ये। तो अगर पूछा जाए कि मनुष्य के मल में अगर वो मनुष्य फैसियोला हेपेटिका से संक्रमित है तो उसके मल में कौन सा लार्वा होगा, तो मिरासीडिया लार्वा होगा या मिरासीडिया लार्वा पाया जाता है। अब इसमें बहुत सारे सीलिया वगैरह बन जाते हैं ताकि ये जल पर तैरता रहे, और ये 24 घंटे तक,
24 घंटे में किसी दूसरे होस्ट को खोज लेता है। यानी अब किसको खोजेगा, तो स्नेल को खोज लेता है। पानी में तैरते हुए क्या करता है कि स्नेल को खोज लेता है या दूसरे होस्ट को खोज लेता है। यहीं पर बता दें कि जो फैसियोला हिपेटिका है इसका प्राइमरी होस्ट क्या होता है, प्राथमिक पोषक क्या होता है, मनुष्य होता है अथवा कैटल्स होते हैं। मनुष्य या अथवा लिख दीजिए अथवा कैटल्स या जानवर होते हैं। जबकि जो इसका सेकेंडरी होस्ट होता है, सेकेंडरी होस्ट क्या होता है, स्नेल होता है, या द्वितीयक पोषक क्या होता है, द्वितीयक पोषक स्नेल होता है। इसके अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है या अलैंगिक जनन होता है। मनुष्य में लैंगिक जनन या कैटल्स में लैंगिक जनन होते हैं या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, जबकि जो स्नेल है इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है या अलैंगिक जनन पाया जाता है। अब देखिए आपको बता दें कि जो स्नेल है, स्नेल की बॉडी में तीन प्रकार के लार्वा स्टेज पाए जाते हैं। याद रखेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो स्नेल की बॉडी में ये मिरासीडियम स्टेज आई थी, ये मिरासीडियम स्टेज जो थी ये स्नेल की बॉडी में आई, लेकिन अब ये तीन स्टेजों में चेंज हुई, तीन लार्वा बने इसके। एक तो स्पोरोसिस्ट में बदल गए ये। पहला लार्वा कौन सा है जो स्नेल की बॉडी में या घोंघे की बॉडी में पाया जाता है, स्पोरोसिस्ट, याद रखेंगे। और दूसरा लार्वा कौन सा है, रेडिया लार्वा, वही जो स्पोरोसिस्ट है वो रेडिया में बदल जाता है। और इसके बाद तीसरा लार्वा कौन सा है, तो तीसरा लार्वा सर्केरिया लार्वा होता है। तो सेकेंडरी होस्ट स्नेल में स्पोरोसिस्ट, रेडिया और सर्केरिया लार्वा पाए जाते हैं। कौन कौन से, स्पोरोसिस्ट, रेडिया और सर्केरिया लार्वा पाए जाते हैं, आप लोग याद रखेंगे। अब ये जो सर्केरिया लार्वा है ये लार्वा स्नेल से बाहर आएगा और स्नेल से बाहर आने के बाद इसकी जो टेल है, इसकी जो पूंछ है, धीरे-धीरे करके खत्म हो जाएगी और खत्म होने पर ये फिर से उसी जल में पेड़ पौधों की पत्तियों से या जल में तैरता रहेगा, पत्तियों में तैरता रहेगा और किसी न किसी माध्यम से फिर मनुष्य उसको कंज्यूम कर लेगा। इस प्रकार से मनुष्य को संक्रमित करता है और फैसियोलाइसिस नामक रोग उत्पन्न करता है। फैसियोलाइसिस, फैसियोलाइसिस नामक रोग मनुष्य के अंदर उत्पन्न करता है और ऐसे ही संक्रमित करता है। इस तरह से लाइफ साइकिल इसकी चलती रहती है। चलिए अब जल्दी से कैटल्स के बारे में समझ लेते हैं, यानी कैटल्स में लाइफ साइकिल कैसे चलाता है ये, इसको समझ लेते हैं। तो देखिए अगर कैटल में देखा जाए तो ये सीप है, सीप में हम आपको बता रहे हैं, ऐसे ही काऊ वगैरह है जिन भी कैटल्स में जाते हैं। तो जो कैटल्स है, जैसे सीप है, किसी न किसी माध्यम से इसके मुंह में वो लार्वा चला गया जो मेटासर्केरिया था। सीप ने मान लीजिए जल पिया होगा या किसी न किसी माध्यम से सीप के अंदर चला गया, भेड़ के अंदर चला गया, और अब इसके अंदर जो सीप है इसके अंदर क्या होगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। हमने बताया था जो प्राइमरी होस्ट होते हैं इसी के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, तो इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा या लैंगिक जनन होगा। और एडल्ट फ्लूक जो ये है, ये क्या है, ये एडल्ट फ्लूक है, एडल्ट फ्लूक है जो सीप में प्रेजेंट होता है और इसके मल के साथ बाहर निकलता है। जो मल है उसके साथ में बाहर निकला। अब इसके अंदर बहुत सारे अंडे हैं और इसमें देखिए एक मुख भी है, ये अपरकुलम कहलाता है, अपरकुलम कहलाता है। और अंडों की भित्ति जो है ये सिस्ट कहलाती है और इसीलिए इसको कैप्सूल भी आप कह सकते हैं क्योंकि इस पर भित्ति होती है। और इसके अंदर जो लार्वा बनता है ये लार्वा मिरासीडियम लार्वा होता है, मिरासीडियम लार्वा होता है। ये मिरासीडियम लार्वा जो है ये इससे बाहर निकलेगा, इस सिस्ट से बाहर निकल रहा है। देखिए मिरासीडियम लार्वा सिस्ट से बाहर निकल रहा है और जल में घूम घूम करके जब बाहर निकलेगा तो जल में घूम घूम करके घूमता रहेगा और द्वितीयक होस्ट या सेकेंडरी होस्ट स्नेल को खोजेगा। और फिर जैसे इसको स्नेल मिल जाता है तो ये स्नेल क्या है, सेकेंडरी होस्ट होता है और इसके अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। एसेक्सुअल यानी अलैंगिक जनन होता है और इसके अंदर ही तीन प्रकार के लार्वा बनते हैं। ये जो मिरासीडियम लार्वा था ये इसके अंदर आया और फिर इसमें स्पोरोसिस्ट का निर्माण हुआ। ये क्या है, स्पोरोसिस्ट है, स्पोरोसिस्ट में बदला और स्पोरोसिस्ट से ये रेडिया में बदला और फिर रेडिया से इसके अंदर सरकेरिया बनने लगता है। तो रेडिया विद सरकेरिया ये लार्वा हो गया। रेडी, ये स्पोरोसिस्ट, ये रेडिया और ये सरकेरिया, ये तीन प्रकार के लार्वा बनते हैं। और इसके बाद में ये जो सरकेरिया लार्वा है ये बाहर निकलता है। ये कौन सा है, सरकेरिया लार्वा कहलाता है। ये स्नेल से बाहर निकला और बाहर निकल करके इसकी पूंछ वगैरह खत्म हो जाती है। खत्म होने पर ये धीरे धीरे करके क्या करता है कि जल में तैरता हुआ पेड़ पौधों की पत्तियों से इस तरह से चिपक जाता है और फिर इसको सीप खाती है। इस तरह से इसका पूरा लाइफ साइकिल चलता रहता है।
फिर अगला है फीता कृमि अथवा टीनिया सोलियम। तो जो फीता कृमि है अथवा टेप वार्म है अथवा टीनिया सोलियम है, ये आंत्र का परजीवी होता है, मनुष्य की आंत में रहता है और एक रोगजनक परजीवी है, यानी रोगों को जन्म देता है। रोगजनक का क्या मतलब हुआ? रोगों को जन्म देता है। और यह सुअर का मांस खाने वाले मनुष्यों की आंतों में पाया जाता है। ऐसे मनुष्य जो सुअर का मांस खाते हैं उनमें अधिकतर पाया जाता है। भेड़, बकरी, बंदर की आंतों में भी पाया जाता है। यहीं पर आपको बता दें कि टीनिया सोलियम अथवा टेप वर्म की दो लार्वा अवस्थाएं होती हैं। टीनिया सोलियम या टेप वर्म की दो लार्वा अवस्थाएं होती हैं, हेक्साकैंथ और सिस्टी सर्कस अथवा ब्लैडर वर्म कहा जाता है सिस्टी सर्कस को। तो दो लार्वा अवस्थाएं टीनिया सोलियम की कौन-कौन सी होंगी? हेक्साकैंथ और सिस्टी सर्कस या ब्लैडर वर्म।
और इसका शरीर लंबा, चपटा व फीते के समान या रिबन के समान होता है और शरीर की लंबाई लगभग में पांच मीटर तक हो सकती है। यानी इनके शरीर की अगर लंबाई को देखा जाए तो लगभग में पांच मीटर तक हो सकती है, एक मीटर भी हो सकती है, दो भी, तीन भी, चार भी, पांच भी, यानी लगभग में है तो लगभग में पांच मीटर तक ये लंबे होते हैं। और इनके शरीर में 850 से 1000 तक खंड पाए जाते हैं, या कह लीजिए 800 से 1000 तक खंड इनके शरीर में पाए जाते हैं। और टीनिया के शरीर को तीन प्रमुख भागों में बांटा गया है। पहला भाग है सिर या स्कॉलेक्स, दूसरा है नेक या गर्दन और तीसरा है देह खंड अथवा स्ट्रोबिला, देह खंड या स्ट्रोबिला। आपको बता दें जो स्कॉलेक्स है, स्कॉलेक्स पर चार चूसक तथा हुक की दो पंक्तियां होती हैं, दो लाइनें होती हैं। और टीनिया मनुष्य की आंत में घाव करता है, जिससे आंतों में दर्द होता है, जी मितलाता है और एनीमिया या रक्तअल्पता नामक रोग हो जाता है। टीनिया सोलियम पर जिससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चलिए उसे समझा देते हैं। इसकी आंतरिक संरचना, इसकी बाह्य संरचना, इसमें पोषण कैसे होता है, श्वसन कैसे होता है, इसका तंत्रिका तंत्र, जनन तंत्र आदि सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। आप लोगों ने यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो टीनिया सोलियम संघ Platyhelminthes का एक जंतु है। टीनिया सोलियम एक द्विपोषी परजीवी है, डाइजेनेटिक परजीवी होता है या पैरासाइट होता है, अर्थात यह अपना जीवन चक्र दो पोषदों में पूरा करता है या कह लीजिए कि दो परपोषियों में पूरा करता है। इसका वयस्क अपने मुख्य परपोषी मानव की छोटी आंत में रहता है, जो मानव की छोटी आंत होती है, स्मॉल इंटेस्टाइन होती है, उसमें रहता है। और इसकी लार्वा अवस्था मध्यस्थ परपोषी या इंटरमीडिएट होस्ट जो सुअर होती है, जो पिग होती है, पिग के ऊतक में पाई जाती है। कहने का मतलब ये हुआ कि पहला पोषक मनुष्य होता है और दूसरा पोषक सुअर अथवा पिग होता है। और यह सामान्यतः फीता कृमि अथवा टेप वार्म के नाम से जाना जाता है और इसका ये जंतु वैज्ञानिक नाम है टीनिया सोलियम। तो इसको फीता कृमि सामान्य भाषा में कहा जाता है या टेप वार्म कहा जाता है। चलिए इसकी संरचना को समझ लेते हैं, अर्थात स्ट्रक्चर ऑफ टीनिया सोलियम के बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहले इसकी बाह्य संरचना अर्थात एक्सटर्नल स्ट्रक्चर को समझते हैं। तो टीनिया सोलियम प्रायः सफेद या क्रीम या पीले रंग का होता है, यानी प्रायः तो सफेद रंग का होता है या क्रीम कलर का होता है या येलो या पीले रंग का होता है। इसका शरीर फीते की तरह लंबा और चपटा होता है। जैसे फीता होता है
बिल्कुल उसी तरह से इसका शरीर लंबा होता है, चपटा होता है, फीते की भांति होता है या फीते नुमा होता है कह सकते हैं आप, जिसकी लंबाई एक मीटर से पांच मीटर तक होती है। यानी जो टीनिया सोलियम है या जो फीता कृमि अथवा टेपवार्म है, इसकी लंबाई लगभग में एक मीटर से पांच मीटर तक होती है। शरीर अगले सिरे पर सकरा तथा पीछे की ओर कुछ चौड़ा होता है। जो इसका अगला सिरा है उधर सकरा होता है, पतला होता है और पीछे की तरफ थोड़ा सा चौड़ा होता है। टीनिया सोलियम का शरीर बहुत से भागों या खंडों में बटा होता है, यानी इसका शरीर खंड युक्त होता है। उन खंडों को देह खंड कहा जाता है या प्रोग्लॉटिड्स कहा जाता है, देह खंड कहते हैं। देह खंडों की संख्या लगभग में 800 से 1000 तक होती है। 800 से 1000 के बीच में पाई जाती है। यानी इसमें देहखंड कितने खंड पाए जाते हैं? 800 से 1000 तक। फीता कृमि में विखंडन होने वाली प्रक्रिया कूट विखंडन या स्यूडोमेटामेरिज्म कहलाती है। विखंडन जो इसमें होता है, विखंडन होने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? स्यूडोमेटामेरिज्म कहा जाता है या कूट विखंडन कहा जाता है। इसका संपूर्ण शरीर तीन भागों में बटा हुआ होता है। जैसा कि आप लोग चित्र में देख रहे हैं, इसका संपूर्ण शरीर तीन भागों में बटा है। पहला स्कॉलेक्स, दूसरा ग्रीवा और तीसरा स्ट्रोबिला। जो पहला है इसको पहले समझ लेते हैं, स्कॉलेक्स को। तो यह शरीर के अगले सिरे पर घुंडी के समान, घुंडी जैसा द्विअरीय सममित संरचना होती है। जो स्कॉलेक्स है ये शरीर के सबसे अग्र सिरे पर होता है, अगले सिरे पर होता है और जैसे घुंडी होती है, घुंडी जैसी संरचना होती है। इसके अग्रभाग पर एक गतिशील शंकु या कोन होता है। जो आगे का भाग है उसमें एक गतिशील शंकु होता है और उसका नाम क्या है शंकु का, जिसे रोस्टेलम कहते हैं। आगे के भाग को क्या कहते हैं? रोस्टेलम कहा जाता है। इसमें 22 से 32 काइटनी हुक पाए जाते हैं, घुमावदार काइटनी हुक, और ये हुक इसके आधार के चारों ओर दो लाइनों में होते हैं। जो इसका आधार है, आधार के चारों ओर दो लाइनों में ये हुक पाए जाते हैं। और इसके चौड़े भाग पर चार अर्ध गोलाकार, ये जो चौड़ा भाग है इस चौड़े भाग पर चार अर्ध गोलाकार अत्यंत पेशीय चूसक अंग होते हैं, जिन्हें प्रचूसक या एसिटेबुला या सकर्स कहा जाता है। यानी जो ये चौड़ा भाग है ये चार पेशीय चूसक अंग हैं और इन्हें क्या कहा जाता है चूसक अंगों को? तो प्रचूसक कहा जाता है या एसिटेबुला कहा जाता है या सकर्स कहा जाता है। और इनकी सहायता से स्कॉलेक्स परपोषी के आंतरीय श्लेष्मा या म्यूकोसा में गहराई में धंस जाता है। यानी इसी की सहायता से जो प्रचूसक होते हैं, एसिटेबुला होते हैं या सकर्स होते हैं, इन्हीं की सहायता से ये परपोषी की आंत में उसकी श्लेष्मा में चिपकता है, उसके म्यूकोसा से गहराई में धंस जाता है। फिर आते हैं दूसरे भाग ग्रीवा अथवा नेक पर।
तो ग्रीवा स्कोलेक्स के पीछे का एक छोटा सकरा और असंकीर्णित, यानी बहुत पतला नहीं होता है, असंकीर्णित का मतलब है अनकंस्ट्रिक्टेड भाग होता है। ग्रीवा से मुकुलन द्वारा देहखंडों की उत्पत्ति होती है। जो ग्रीवा है इसी से मुकुलन के द्वारा, बडिंग के द्वारा देहखंड बनते हैं, अतः इसे प्रचुरोद्भवन का क्षेत्र कहा जाता है। इसे, इस क्षेत्र को क्या कहते हैं? प्रचुरोद्भवन का क्षेत्र कहते हैं, या एरिया ऑफ प्रोलाइफरेशन कहा जाता है, एरिया ऑफ प्रोलाइफरेशन। एवं विखंडन का क्षेत्र भी इसे कहा जाता है, एरिया ऑफ सेगमेंटेशन भी इसे कहते हैं, चाहे एरिया ऑफ प्रोलाइफरेशन कहें चाहे एरिया ऑफ सेगमेंटेशन कहें, इसी को कहा जाता है। फिर तीसरा भाग है स्ट्रोबिला। स्ट्रोबिला में क्या है? यह शरीर का लंबा व प्रमुख भाग है, यानी सबसे लंबा भाग स्ट्रोबिला होता है, प्रमुख भाग होता है, और इसी में 800 से 1000 तक देहखंड पाए जाते हैं। इसी में क्या 800 से 1000 तक प्रोग्लॉटिड्स पाए जाते हैं या देहखंड पाए जाते हैं, और ये एक श्रृंखला के समान सुव्यवस्थित होते हैं, एक लाइन की तरह से व्यवस्थित रहते हैं। प्रत्येक परिपक्व देहखंड में जननांगों का एक पूरा समूह होता है, यानी हर एक इसका जो खंड होता है, हर एक मैच्योर देहखंड में, हर एक मैच्योर प्रोग्लॉटिड्स में जननांगों का एक समूह होता है, या कह लीजिए कि रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स का एक ग्रुप होता है। रेखाबद्ध पद्धति में देहखंडों और जननांगों का दोहराना प्रोग्लोटाइजेशन कहलाता है।
कहने का मतलब ये हुआ कि एक के बाद ये जो खंड होते हैं और इन सभी खंडों में जो जननांग पाए जाते हैं, ये क्रमशः जो लगे होते हैं, इसे ही प्रोग्लोटाइजेशन कहा जाता है।
और अगले देहखंड सबसे नए एवं लैंगिक अपरिपक्व होते हैं। जो इसके आगे के देहखंड हैं वो नए होते हैं, लैंगिक में अपरिपक्व होते हैं, और जो पिछले देहखंड है वो पुराने होते हैं, लैंगिक में परिपक्व होते हैं, मैच्योर होते हैं। और विकास की विभिन्न अवस्थाओं के कारण स्ट्रोबिला में आगे से पीछे तक तीन प्रकार के देहखंड पाए जाते हैं। अगर विकास की विभिन्न अवस्थाओं को देखा जाए तो उन, उन अवस्थाओं के कारण जो स्ट्रोबिला है इसमें जो देहखंड पाए जाते हैं ये मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं। 200 जो खंड होते हैं वो अपरिपक्व होते हैं, इसके बाद में 450 परिपक्व होते हैं, इसके बाद में ग्रेविड 150 से 350 तक होते हैं। इस तरह से कुल मिलाकर के तीन प्रकार के देहखंड पाए जाते हैं। अंडपूर्ण या ग्रेविड देहखंड छोटे छोटे समूह में नियमित रूप से स्ट्रोबिला के पिछले सिरे से अलग होकर परपोषी के मल के साथ बाहर निकलते हैं। कहने का मतलब ये है जो अंडपूर्ण या ग्रेविड देहखंड हैं ये छोटे छोटे समूह में नियमित रूप से रेगुलर स्ट्रोबिला के जो पिछले सिरे हैं, इस पिछले सिरे से अलग हो जाते हैं और अलग होकर के जो परपोषी होता है उस परपोषी के मल के साथ बाहर निकलते हैं। यह प्रक्रिया प्रमोचन कहलाती है, एपोलिसिस कहलाती है। प्रमोचन यानी एपोलिसिस कहलाती है। किसे कहते हैं एपोलिसिस? जो इसके देहखंड होते हैं, अंडपूर्ण वाले या ग्रेविड वाले जो देहखंड होते हैं, वो छोटे छोटे समूहों में नियमित रूप से, रेगुलर रूप से एस्ट्रोबिला के पिछले सिरे से अलग होकर के परपोषी के मल के साथ निकलते हैं। इसे ही का, क्या कहा जाता है? प्रमोचन कहा जाता है या एपोलिसिस कहा जाता है। तथा फीताकृमि जिसमें यह परिघटना होती है उसे प्रमोचनी कहते हैं या एपोलिटिक कहा जाता है। ऐसी फीताकृमि जिसमें यह घटना होती है उसे क्या कहते हैं? प्रमोचनी कहा जाता है या एपोलिटिक कहा जाता है। चलिए अब टीनिया सोलियम अथवा फीताकृमि या टेपवार्म की आंतरिक संरचना को समझ लेते हैं, अर्थात इंटरनल स्ट्रक्चर को जान लेते हैं। तो इंटरनल स्ट्रक्चर के अंतर्गत शरीर की जो संरचना है, जो बॉडी वॉल है, टीनिया सोलियम में बाह्य चर्म या एपिडर्मिस अनुपस्थित होती है। इसमें एपिडर्मिस नहीं पाई जाती है, बाह्य चर्म नहीं होती है और शरीर की सबसे बाह्य परत अध्यावरण या इंटेग्यूमेंट कहलाती है। पहली बात तो एपिडर्मिस होती नहीं है, इसमें जो बाहरी परत होती है उसे अध्यावरण कहते हैं या इंटेग्यूमेंट कहा जाता है। और यह कैल्शियम कार्बोनेट से व्याप्त प्रोटीन की बनी होती है। जो बाह्य परत है, जो इंटेग्यूमेंट है, ये किससे बना होता है? कैल्शियम कार्बोनेट से व्याप्त प्रोटीन की बनी होती है और असंख्य सूक्ष्म नालों द्वारा छिद्रित परत होती है, यानी इसमें बहुत सारे सूक्ष्म छिद्र नालों के माध्यम से होते हैं। अध्यावरण एक मोटी, सजीव तथा बहुकेंद्रकीय परत होती है। इसके बाहर की ओर अनेक प्रवर्ध निकले रहते हैं जिन्हें सूक्ष्म रोमक कहा जाता है या माइक्रोट्रकीस कहते हैं। ये परजीवी के शरीर की सतह का क्षेत्र बढ़ाते हैं। फिर अगर इसके पोषण की बात की जाए तो टीनिया सोलियम में आहार नाल तथा पाचन ग्रंथियां अनुपस्थित होती हैं, यानी इनमें आहार नाल नहीं होती है, एलिमेंट्री कैनाल नहीं होती है, पाचन ग्रंथियां भी नहीं पाई जाती हैं। और यह अपने परपोषी की क्षुद्रांत में स्थित पचा हुआ भोजन अवशोषित करके पोषण प्राप्त करता है। यानी जिस, जैसे मनुष्य के चिपक गया है, मनुष्य के आंतों में है, तो उसी मनुष्य से पोषण प्राप्त करता है। इसलिए कहा गया कि परपोषी के छोटी आंत में स्थित जो पचा हुआ भोजन होता है, उसी पचे हुए भोजन को ये अवशोषित कर लेता है और उसी से अपना भोजन करता है। अवशोषण शरीर की सामान्य सतह के द्वारा होता है। फिर अगला है श्वसन, यानी श्वसन इसमें कैसे होता है, रेस्पिरेशन कैसे होता है। तो टीनिया सोलियम में ऑक्सीजन की अनुपस्थिति के कारण अवायवीय श्वसन होता है, यानी इसमें ऑक्सीजन नहीं होती है, एब्सेंट होती है, इसलिए इसमें एन एरोबिक रेस्पिरेशन होता है। किसमें? टीनिया सोलियम में एन एरोबिक रेस्पिरेशन। ग्लाइकोजन के कार्बन डाइऑक्साइड तथा वसीय अम्लों में विदलन से ऊर्जा प्राप्त होती है। जो ग्लाइकोजन है इसके कार्बन डाइऑक्साइड और वसीय अम्लों में विदलन हो जाता है, विदलन से ऊर्जा प्राप्त होती है, एनर्जी प्राप्त होती है। यदि इसके उत्सर्जन तंत्र की बात करें, एक्सक्रीटोरी सिस्टम की बात करें, तो टीनिया सोलियम का उत्सर्जित तंत्र ज्वाला कोशिकाओं के द्वारा होता है। यदि इन ज्वाला कोशिकाओं के बारे में आप अधिक जानकारी चाहते हैं तो मैंने एक छोटा सा वीडियो तीन मिनट का अपलोड किया है, आप लोग जाकर के उसको देख लीजिए, समझ में आ जाएगा। फिर अगर इसके तंत्रिका तंत्र की बात की जाए, नर्वस सिस्टम की बात की जाए, तो टीनिया सोलियम के स्कॉलेक्स में एक जोड़ी दृढ़ प्रमस्तिष्क गुच्छिका या सेरिब्रल गैंग्लिया होती हैं, जिसका तंत्रिका तंत्र है। तो इसमें क्या कहा गया है कि टीनिया सोलियम के स्कॉलेक्स में जो स्कॉलेक्स होता है उसमें एक जोड़ी सेरिब्रल गैंग्लिया पाई जाती हैं। अगर इसमें जनन तंत्र की बात की जाए, रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात की जाए, तो केवल कुछ अग्र तथा कुछ पश्च देहखंडों को छोड़कर प्रत्येक देहखंड में जननांगों का एक समूह पाया जाता है। यानी कुछ आगे के खंड छोड़ दीजिए, कुछ पीछे के खंड छोड़ दीजिए, बाकी सभी खंडों में जननांगों का एक समूह होता है। टीनिया उभयलिंगी जंतु है या हर्माफ्रोडाइट एनिमल होता है। जननांग मेसेनकाइमा से विकसित होते हैं और नर जननांग मादा जननांगों से पहले विकसित होते हैं। मादा जननांग बाद में, नर जननांग पहले विकसित हो जाते हैं। इस प्रकार पुंपूर्वी दशा पाई जाती है, यानी में प्रोटेंड्रस पाया जाता है और इनमें जनन तंत्र निम्न प्रकार के होते हैं। नर जनन तंत्र की अगर बात की जाए, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात की जाए, तो नर जनन तंत्र में असंख्य वृषण, असंख्य टेस्टिस होती हैं, शुक्रवाहिकाएं होती हैं या वैस डिफरेंशिया होती हैं, शुक्रवाहिनी, जननिक परिकोष्ठ पाए जाते हैं जो जनन छिद्र के द्वारा बाहर निकलते हैं या गोनोपोर के द्वारा बाहर निकलते हैं। अगर मादा जनन तंत्र की बात की जाए, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात की जाए, तो मादा जनन तंत्र दो पालित या द्विपालित अंडाशय या ओवरी, अंडवाहिनी यानी ओविडक्ट, ऊ टाइप, योनि, गर्भाशय एवं पीतक ग्रंथियों के द्वारा निर्मित होता है या बना होता है। ऊ टाइप के चारों ओर एक कोशिकीय मेहली की ग्रंथियां या मेहल्स ग्लैंड पाई जाती हैं। जो ऊ टाइप होता है इसमें एक जोड़ी मेहल्स ग्लैंड पाई जाती हैं या कह लीजिए कि एक कोशिकीय मेहली की ग्रंथियां पाई जाती हैं। ये संपुटों के मार्ग को चिकना बनाती हैं। फिर अगला जंतु है प्लेनेरिया। तो देखिए यह स्वतंत्र जीवी चपटा कृमि है। जो प्लेनेरिया है ये स्वतंत्र जीवी कृमि होता है जो मीठे जल के तालाबों, नहरों व अन्य जलाशयों में पाया जाता है। स्वतंत्र जीवी चपटा कृमि है, मीठे जल के जलाशयों में पाया जाता है। इसका शरीर लंबा, चपटा व गहरे भूरे या काले रंग का होता है। शरीर कैसा? लंबा, चपटा, पत्ती के समान गहरे भूरे रंग का या काले रंग का होता है। यदि इसके कई टुकड़े कर दिए जाएं, कई टुकड़ों में इसको काट दिया जाए, तो हर एक टुकड़ा एक वयस्क प्लेनेरिया बन जाता है। अगर कई टुकड़े किए जाएं तो यानी इनमें रीजनरेशन की क्षमता होती है। जब कई टुकड़े काटे गए और वो बार बार करके फिर पूरे जंतु बन जा रहे हैं, इसका मतलब रीजनरेशन अधिक पाया जाता है। और इनका शरीर 1.5 सेंटीमीटर से लंबा, यानी 1.5 सेंटीमीटर तक लंबा इनका शरीर होता है। और अगला जो तिकोना भाग है वो सिर कहलाता है। अगला तिकोना भाग सिर कहलाता है। और सिर के दोनों तरफ या दोनों ओर ऑरिकल नामक उभार होते हैं और इसमें लैंगिक प्रजनन पाया जाता है। तो आशा है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।